मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों का इस दीपावली से अगली दीपावली तक का समय कैसा रहेगा? देखिए, मिथुन राशि से बारहवें घर में बृहस्पति देव बैठे हुए हैं और नौवें घर में शनिदेव विराजमान है। इस दीपावली से अगली दीपावली तक मिथुन राशि वालों के लिए भाग्य को बढ़ाने वाला समय होगा। कहीं दूर से रोजगार के ऑफर आपको मिलेंगे। अपने खर्चों को कंट्रोल करने का टाइम होगा। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। भाग्य का सपोर्ट प्राप्त होगा। मिथुन राशि वाले जो लोग व्यापार करते हैं, व्यापार में ध्यान देने का समय है। आलस्य छोड़कर काम करने का ये टाइम होगा। रिश्ते नाते कैसे रहेंगे इस दीपावली से लेकर अगली दीपावली तक? रिश्तों की स्थिति इस दिवाली से अगली दिवाली तक आपके लिए अनुकूल रहे, इसके लिए बहुत ध्यान देना होगा, क्योंकि रिश्तों में आपको तनाव नहीं बढ़ने देना है। अपनी तरफ से बिल्कुल गंभीरता से रिश्तों को संभालना होगा। वाणी पर नियंत्रण रखने का समय है। परिवार में प्रेम भाव बढ़ाने का प्रयास आपको अपनी तरफ से करना होगा। सेहत कैसी रहेगी इस दीपावली से अगली दीपावली तक? देखिए, अपनी सेहत पर ध्यान देना होगा। अपने खान पान का पूरे साल ख्याल रखने की आवश्यकता है। छोटे रोगों को हल्के में ना लें, उनका समय पर इलाज अवश्य कराते रहें। इस दीपावली से अगली दीपावली तक क्या उपाय करें ताकि आपके जीवन में जो परेशानियां कष्ट आए वो सब दूर हो जाएं। पूरे साल बुधवार के दिन गौ माता को हरा चारा खिलाएं। इस दीपावली से अगली दीपावली तक जितने भी बुधवार पड़ते हैं, कोशिश करें हर बुधवार को गौ माता को हरा चारा खिलाएं। कभी कोई बुधवार रह जाए तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।